हलो, नमस्कार इस्ट्वेंट, मैं विशेक भारगाव, भारगाव क्लासिस के इस यूट्व चैनल में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, आज का जो मारा वीडियो को टॉपिक है वो है चत्किल करेंट अफेर, अप्रेल 2021, तो ये जो है बहुत ही इंपोर्ट बहुत जादा जरूरी हो, तभी आप घर से बाहर जाईए, और घर से बाहर जाते समय भी आप मास्क और सेनेटाइजर का यूज़ जरूर करिए, देखिए ये महामारी जो है वो बहुत तेजी से बढ़ रही है और फैल रही है, तो प्लीज आप सभी से निवेदन हैं कि आ प्लीज अपने घर में रही है और वीडियोस देखिए और अपनी पढ़ाई की जो है वो तैयारी करिए, ठीक, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, पहला प्रशन है कि छतित्र गड़ को राश्टी पंचायत पुरुसकार में कितने पुरुसकार जो है वो प्राप्त ह तो यह आप डाटा याद रखेगा, थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में पात करते हैं, तो केंद्री पंचायती राजमंत्राले द्वारा दिये जाने वाले राश्टी पंचायत पुरुसकार, तो अब आपको यह भी याद रखना है कि इसको कौन देता है, तो केंद्र पंचायतों के खातों में पुरुसकार रासी ऑनलाइन अंतरन किया है, तीन अलग-अलग वर्गों में दिये जाने वाले इस पुरुसकार में चत्ति गड़ को प्रथम वर्ग, मतलब कैटेगरी वन में असम के साथ में संयुक्त रूप से दूसरा इस्थान जो है, वो प्र दूसरे प्रिशन की दरेप चलते हैं, दूसरा प्रिशन भारत से रिलेटेड हैं कि भारत वैस्फिक उर्जा रुपांतरण सूचकांक में कौन से स्थान पर हैं, तो देखें भारत वैस्फिक उर्जा रुपांतरण सूचकांक में 87 नंबर पर हैं, देखें जितने भी इं 2015 सूचकांग में 115 देसों की सूची में 87 इस्थान पर है यह सूचकांग विभिन पहलूओं के आधार पर देसों की उर्जा प्रणालियों के वर्तमान प्रदर्शन पर नजर रखता है विस आर्थिक मंज की 21 अपरेल 2021 को जारी रिपोर्ट के अनुसार ETI के बारे में जानकार और उत्री यूरोप के देस है जिसमें सूची में स्वीडन जो है वो पहले स्थान पर है जबकि नार्वे और यूरोप के क्रमसा दूसरे और तीसरे स्थान पर है ठीक तो याद रखिएगा तीसरा प्रशन है कि खेलो इंडिया यूद गेमस 2021 की मेजबानी कौन सा राजजिक करेगा? तो यहाँ पर जो सही अंसर होगा होगा हरियाणा हरियाणा जो है वो खेलो यूद 2021 की मेजबानी जो है वो करेगा तो हरियाना के मुख्यमंत्री कोने मनुखर लाल खटर और केंडरी खेल मंत्री किरन रीजुजी ने सनीवार को गोशना की कि 2021 में आयूजीट होने वाले खेलो एंडिया यूथ गेम्स के चौते सत्र की मेजबानी हरियाना करेगा यह जो है खेलो निया जो है वो 2018 से जो है वो चल रहा है तो यह चौथा इसका जो है वो टाइम होगा ठीके तो याद रखीएगा चौथा जो है वो हर्याना जो है अजीत करेगा चौथा प्रशन है कि बिलास्पूर की परवतार हो ही जिनोंने हाल ही में आफरिका की सबसे उची चोटी माउंट किली मंजारों पर तिरंगा फैरा है दगे यहाँ पर प्रशन में थोड़ा सा ध्यान दीजेगा यहाँ पर मैंने पूछाए कि बिलासपूर की परवतार होई इसलिए मैं इंचन किया है क्योंकि अभी-भी आमिता सिरवास भी जो है वो जो है वो केली मनजारों पर फटे की है इसलिए मैंने यहां पर बिलासपूर डाला है तो इहां पर आमिता सिर्वास आंसर नहीं होगा यहां पर आंसर होगा निसू सी निसू सी ने जो है वो अभी अभी जो है वो माउंट किली मंजारों पर तिरंगा लहराया और यह कहां की रहने वाली है बिलासपूर की ठीक है त तो आपको ये भी याद रखना है ठीक, ये कई बार एक्जामों में कोश्चन जो है वो या हमने करेंट अफेर में कई बार जो है वो इससे रिलेटिक कोश्चन किये हुए है, निसु ने यह किरतिमान 22 अपरेल 2021 को हासिल किया, इसलिए ये इंपोर्टेंट हो जाता है, इससे पहले चितरेसं साहु, नोंने माउंट किली मंजार ओपर जो है तिरंगा फैरा उसके बाद अमीता सिर्वास, जो की 36 गड़ की पहली महीला थी, जिनोंने माउंट कीली मंजार उपर जो है वो तिरंगा फैरा है तो ये तीन नाम जो आपको याद रखना है ठीक है कि इनों ने जो आपको तिरंगा फैरा है माउंट कीली मंजार उपर ठीक है उसकी उचाई भी आपको थोड़ सा ध्यान में रखना है इसके आप पाच्वा प्रश्न है कि छत्तिकड में वेरनी पुरुसकार से किस पुलिस कर्मी को सम्मानित किया गया है यहाँ पर पूछा गया है कि किस पुलिस कर्मी को ठीक है सुभा मुग्देल, रेबिक्का ममन जौब, सब्बा हाजी, राणा साफी, बुद्री ताती, केसव कुअर, पनिका, अमिता सिर्वास, लक्षमी करियारे, अमीरा साह, याशिका दत्क, सवीता अवस्थी सामिल है। तो देखे, इतने सारे लोगों को वेजनी पुरुसकार दिया गया है, तो आपको कुछ चुनिंदा नाम याद रखने है, जैसे कि तीजन भाई, दूतीचन, इनके नाम ही याद रखेंगे, तो ये बहुत हो जाता है, या महिला ये आरक्षक, अंकीता गुपता गराम, या प प्रशना है कि छत्तिगड के मसूर रंग कर्मी, जिनका हाली में निधन हो गया, देखे, ये बहुत जादा मसूहूर थे, ठीक है, तो इनका नाम आपको हमेशा याद रखना है, और ये कोश्चन हो सके, तो इकज़ाम में पूछा भी जाएगा, तो इनका नाम है दीपक व विराट तिवारी का लंबी बिमारी के बात में निधन हो गया, प्रसिद्ध रंग कर्मी, हबीब तनवीर के नया थेटर में दीपक ने लंबे समय तक जो है वो नाटकों में भूमी का निभाई थी, दीपक को रंग कर्मी और संगीत नाटक एकडमी पुरसकार से सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है तो ये याद रखिएगा, अंतिम समय पे अपने परिवार के साथ राजनन गाउं में थे, देश के प्रसिद्ध रंग कर्मी, हबीब तनवीर के नाटकों में दीपक विराट तिवारी दबंग किरदार निभाते थे, मसुहुर नाटक चरन दास चोर, में चोर का जीवन्त किरदार निभाकर, दीपक ने नाटिकला के छित्र में विश्व में अपनी अलग पहचान जो है, वो बना ली थी, तो ये जो है, इनका किरदार सबसे ज़्यादा मसूर था, चोरी के इस सुनर के लिए दीपक को देश के राश्रपती रामनात को इन ने संगीत नाटक एकडेमी पुरसकार से जो है, वो इनको सम्मानित किया था, तो बहुत इंपोर्टेन कोशन है, ये एक्जाम में पूछा ही जा सकता है, तो याद रखेगा दीपक विराठ तिवारी, साथवा प्रशन है कि इंस्पायर अवार्ड मानक योजना में 36 ग इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के अंतरगत में विज्ञान इवं समाजिक अनुप्रियोगों में मूल विचार एवं नवाचारों के नामंकन के लिए 36 गड़ को देश के 33 सर्वस्रेष्ट राजी के रूप में जो है, वो चैनीत किया गया है, इंस्पायर अवार्ड म नवाचारों का चैन माना कपोड के लिए जो है, वो किया गया, और 36 गड़ को तीसरा इस्थान जो है, इसके लिए दिया गया है, तो याद रखिएगा, आठवा प्रशना है कि हाली में छत्तिवगड की किस राजनेता का निधन हुगया, तो आप सभी इनको बहुत ठीक है, इनका निधन हुआ करूना शुकला का, पूरो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाचपई की भतीजी और कॉंग्रेस नेताक करूना सुकला का सोमवार को जो है, वो निधन हुआ, करूना संक्रमण के कराण वे रायपूर के रामकृष्णा हॉस्पिटल में जो है, अध्यक्ष थी, तो ये पॉइंट याद रखेगा, समाज कल्यान बोड की जो है, वो अध्यक्ष थी, इससे पहले वो लोक सबा सांसाथ भी थी, वो भाजपा की राश्ती उपद्यक्ष सहीत, तमाम बड़े पदो पर रही है, टिकट न मिलने के कराण वे नाराज होकर 2013 के विधान सबाचुनाओ के दोरान, करुणा सुकला भाजपाच छोड़कर जो है, वो कॉंग्रेस में सामिल हो गई थी, तो ये पॉइंट भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है, नवा प्रशन है, आसकर से सम्मंधित है, इसका एक पर्टिकूलर अलग से वीडियो बनाये जाएगा, जिसके अंदर में सारे ऐसकर के जितने भी अवाड़ है, वो सारे जो है, आप लोग को कराये जाएगा, ठीक है, तो अभी सिर्फ आपको ये वाला प्रशन है वो ध्यान रखना है, कि ऑसकर अवाड़ 2020 में बेस्ट फिल्म का पूरुसकार जो है, वो किसे अंतर में सारे जितने भी आउसकर में जितने भी अवाड दिये गए हैं पुराने नये सारे मिला जो लाकर तो इसको हम एक अलग से वीडियो में देखेंगे ठीक है फिल्म No Man Land ने इस साल तीन बड़े पुरुसकार जीते हैं No Man Land को Best Film, Best Director और Best Actress के पुरुसकार मिले हैं No Man Land के लिए जो है वो महीला निर्देशक, जो है वो कलाई जाओ वो सर्वस्रेश निर्देशक का पुरुसकार मिला है निर्देशक लाई जाओ, अवार्ड जेने वाली वो दूसरी महीला है तो यह सारा डीटेल जो है वो जब आउसकार का अलग से वीडियो करेंगे उसके अंदर में सारा डीटेल जो है वो देखेंगे तो यह कुछ करेंट अफेर थे जो की बहुत जादा important है एक प्रस्न जो है वो आप सभी के लिए है तो दस्वा प्रस्न जो है वो 21 अप्रेल को कौन सा दिवस जो है वो मनाया जाता है वो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर बताना है प्लीज जितने भी बचे वीडियो देखते हैं वो प्लीज जो है लास्ट जो भी question पूछा जाता है उसका answer नीचे comment section में जरूर करा करिए इससे आपकी भी practice होती है और जिनको नहीं मालूम होता उनको भी मालूम चल जाता है वीडियो कैसा लगा ये भी नीचे comment section में comment करते र बाहर तभी जाए जब बहुत जादा आवश्यक्ता हो आपको बाहर जाने की और जाते समय आप जो है वो मास्क जरूर लगाए ठीक है हो सके तो दो-दो मास्क का use जो है वो करें बिमारी जो है वो बहुत जादा बढ़ रही है ठीक है तो थोड़ा आपने आपको ध्यान र करना है तो आज के वीडियो में इतना ही था जय हिंद जय भारत